हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए class 10th की मैथ से एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 7 डिस्कस करूंगा। इस वीडियो में ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप पूरा वीडियो को देखिएगा, जरा भी स्किप मत करिएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन में बोला गया है the difference of squares of two numbers is 180, the squares of the smaller number is 8 times the larger number, find the two numbers. देखो इसमें हमसे ये बोला गया है कि दो नंबर हैं, एक छोटा है एक बड़ा है, दोनों का स्क्वायर करने के बाद जब उनका डिफरेंस ले तो 180 आए। डिफरेंस का मतलब होता है सब्ट्रैक्शन, डिफरेंस का मतलब क्या होता है सब्ट्रैक्शन, यानी कि जो बड़ा नंबर है उसका स्क्वायर में से छोटे नंबर का स्क्वायर करके माइनस करें तो 180 आता है। फिर दूसरी कंडीशन ये दी गई है कि जो छोटा नंबर है उसका जो स्क्वायर है वो बड़े नंबर के 8 टाइम्स है। 8 टाइम्स का मतलब 8 गुना, यानी कि 8 मल्टीप्लाई बाई लार्जर नंबर। तो यहाँ पर हमें uh, बताना है कि जो लार्जर नंबर है और स्मॉलर नंबर है वो क्या होगा। चलो फिर सॉल्व करते हैं, है ना। Let the smaller number be x and the larger number be y, then according to question then according to question the difference of of the square of the numbers is, देखो हम यहाँ पर मान रहे हैं कि let the smaller number be x, छोटा नंबर क्या है x, and the larger number be y, बड़ा नंबर क्या है y। Then according to the question the difference of their square of the numbers is, तो उन नंबरों के स्क्वायर का डिफरेंस कितना होगा। सबसे पहले तो आप मुझे बताओ कि हमेशा आप बड़े में से छोटे को माइनस करते हो या छोटे में से बड़े को। ऑब्वियसली आप बड़े में से छोटे को माइनस करते हो, you subtract smaller number from bigger number. तो x is greater और y is greater, बताओ x बड़ा है या y? ऑब्वियसली y बड़ा है ना। तो सबसे पहले y का स्क्वायर करके इससे x का स्क्वायर माइनस करेंगे तो ये इक्वल टू होगा 180 के। यही बोला गया है कि the difference of the two numbers is 180, बड़े नंबर का स्क्वायर माइनस छोटे नंबर का स्क्वायर इज इक्वल टू 180। डिफरेंस का मतलब सब्ट्रैक्शन।
ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन हो जाएगा। लेकिन जो दूसरी कंडीशन दी गई है smaller number eight times the larger number, according to second condition, वो सेकंड कंडीशन क्या है, square of smaller number is eight times the larger number. तो फिर देखो इस केस में क्या होगा, यहाँ पे बोला गया कि second condition square of smaller number is eight times the larger number. तो सबसे पहले जो स्मॉलर नंबर एक्स हमने माना है उसका स्क्वायर करेंगे और ये इक्वल टू होगा एट टाइम्स, एट टाइम्स मतलब eight into bigger number y, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा एट वाई, क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा एट वाई। तो एक्स स्क्वायर किसके इक्वल होगा, एट वाई के इक्वल होगा। अब जहां पर एक्स स्क्वायर है वहां पर आप एट वाई पुट कर दीजिए, क्या पुट कर दीजिए, जहां पर एक्स स्क्वायर है वहां पर आप एट वाई पुट कर दीजिए। तो देखो मैं इसे इक्वेशन नंबर टू मानता हूं, put x square is equal to eight y in equation first we get, तो क्या मिलेगा आपको, देखो ये एक्स स्क्वायर है ना, यहाँ पे रखेंगे एट वाई, तो फिर आगे क्या होगा जब वैल्यू पुट करेंगे, देखो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर माइनस, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है तो इसके प्लेस पे आप एट वाई पुट कर दीजिए इज इक्वल टू वन एट्टी। अब इसको अगर हमें और सॉल्व करना है तो Quadratic equation बनाना है, तो ये जो वन एट्टी है इसको इधर ले आइए, तो ये बन जाएगा हमारे पास y square minus eight y minus one eighty is equal to zero. ये हमारे पास क्या बनेगा, एक Quadratic equation बनेगा। क्या बनेगा, एक Quadratic equation बनेगा। कितना बनेगा, y square minus eight y minus one eighty is equal to zero. तो इतना आप राइट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर इसको हम आगे सॉल्व करेंगे। अब देखिए हमारे पास ये वाली इक्वेशन है y square minus eight y minus one eighty is equal to zero, इसको फैक्टराइज करना है। तो मैं कई बार अपने क्वेश्चंस को बिल्कुल सिंपल वे से फैक्टराइज करता हूं, इस बार इसको कुछ अलग तरीके से फैक्टराइज करेंगे, ठीक है। Now factorise किसे फैक्टराइज करना है? Y square minus eight y minus one eighty is equal to zero. ऐसे क्वेश्चन में जहां पर ये जो y स्क्वायर का टर्म है इसके साथ कुछ भी लिखा ना हो, कोई भी कोएफिशिएंट ना हो, तो उस केस में हम इसका केवल ये देख लेते हैं कि फैक्टर क्या बनेंगे। जैसे यहाँ पर देखो 18 टेन जा कितना होगा 180, ठीक, और 18 माइनस करेंगे तो कितना होगा 8 होगा, कितना होगा 8। तो हमें ये पता चल गया कि 18 और 10 इसके फैक्टर होंगे। क्या पता चल गया? 18 और 10 इसके क्या होंगे, फैक्टर होंगे। तो जब एक बार आपको पता चल गया कि 18 और 10 इसके फैक्टर होंगे, तो देखो अगर यहाँ पर माइनस साइन है, क्या है, अगर यहाँ पर b के साथ माइनस साइन है तो बड़ी वैल्यू माइनस में होगी, और अगर यहाँ पर भी माइनस साइन है तो छोटी वैल्यू प्लस में होगी। किसमें होगी? प्लस में होगी। फिर से याद कर लो, अगर b माइनस है तो बड़ी वैल्यू माइनस, अगर c भी माइनस है तो छोटी वैल्यू प्लस। अगर आपको इतना पता चल गया तो आप ऐसे दो ब्रैकेट लगाओ फैक्टर्स के लिए, ठीक है। क्या करो, ऐसे दो ब्रैकेट लगाओ। ये जो वेरिएबल है, जैसे यहाँ पर y वेरिएबल है, इसको यहाँ भी लिख दो, यहाँ भी लिख दो। बड़े वैल्यू को माइनस साइन के साथ राइट कर दो और छोटे वैल्यू को प्लस साइन के साथ राइट कर दो। प्लस माइनस वाला केस एक बार फिर से मैं बता देता हूँ। अगर b माइनस है तो बड़ा वैल्यू नेगेटिव होगा, अगर c माइनस है तो छोटा वैल्यू पॉजिटिव होगा, और ये इक्वल टू हो जाएंगे जीरो के। अब यहाँ पर ध्यान से देखना, अब देखो जो वैल्यूज फाइंड करेंगे y का, तो ये माइनस एटीन है, उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस एटीन, और ये प्लस टेन है, उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस टेन। तो y के रूट क्या आ जाएंगे माइनस टेन कामा एटीन, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये शॉर्टकट आपको समझ में आया होगा। अगर शॉर्टकट नहीं समझ में आया तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, मैं इस पर एक बड़ा वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अब देखो अब क्या करना होगा, जैसे हमारा जो क्वेश्चन है ना, इसका काम खत्म हो गया, हमने रूट फाइंड कर लिया। अब हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है। किसकी वैल्यू फाइंड करनी है? X की। तो देखो एक बार हमारा जब y का रूट आ गया माइनस टेन माइनस एटीन, तो हम इन दोनों पर अलग अलग y की वैल्यू रख करके x की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। तो देखो since minus ten is negligible we take y is equal to eighteen, ठीक। Y की वैल्यू यहां से कितनी पता चल गई 18। देन जो हमारा x था इक्वेशन नंबर 2, वो था X square is equal to eight into y, ठीक, कितना था, एट इंटू वाई था, तो y के प्लेस पर ये y वाली वैल्यू 18 रख देंगे, तो ये कितना आ जाएगा, देखो 18 एट जा 144, ठीक, इधर स्क्वायर है, इसको रिमूव करेंगे x की वैल्यू फाइंड करने के लिए, तो इधर स्क्वायर रूट लग जाएगा। तो जब भी कोई स्क्वायर रूट में वैल्यू होती है और स्क्वायर रूट लेते हैं तो उसकी वैल्यू प्लस माइनस में आती है। तो x की वैल्यू कैसी हो जाएगी, is equal to plus minus twelve, यानी एक बार प्लस के साथ और एक बार माइनस के साथ, ठीक है। तो यहां से ध्यान देना, y is equal to plus eighteen है लेकिन x is equal to plus minus eighteen है, तो इसलिए हमारे पास दो आंसर बन सकते हैं। तो देखो यहां से हम आंसर क्या राइट करेंगे, दस द नंबर आर, देखो या तो फिर हमारे पास ट्वेल्व कामा एटीन बनेगा या फिर माइनस ट्वेल्व कामा एटीन बनेगा। देखो जब एक बार प्लस लोगे आप तो ये प्लस में आएगा, जब एक बार माइनस लोगे तो ये माइनस आएगा, बाकी 18 तो सेम ही है, प्लस प्लस ही है, ठीक है। तो ये हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का। आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।